हेलो कमांडोस, वेल्कम टू बाइयो मेंटक्लासेश ऑनलाइन, आपका स्वाउगत है रीकप सीरीज में, और आज हम रीकप सीरीज में करने जा रहे हैं, कुरन्ट एलेक्टिसिटी का जानते है, कॉन से लेक्ट सरहुएं, छटा लेक्ट्यरो में, और आखरी लेक्ट्यरों, सोती होंगी वो भी साल्व हो गई होगी चलिए देरी कहां करेंगे आज कहां लेक्चर चुरू करेंगे तो यह रहा हमारा पहला सवाल इस लेक्चर में सवाल बहुत अच्छे हमने सिलेक्ट करें हैं तो आप इसको नोट करिए यह बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है अब इसको पढ़ते हैं, in the circuit the galvanometer G shows zero deflection, zero deflection show करता है, if the batteries A and B have negligible internal resistance, यह A है, जिसका EMF है 2 volt और यह B है, जिसका EMF 12 volt है, इनका internal resistance negligible है, the value of the register R will be, तो R की value, तो किर्चाफ रूल से ही solve होगा, तो चलिए इसको solve करने शुरू करते हैं, तो सबसे पहले तो हमें कुछ मानना पड़ेगा, हमने मानते हैं कि यह battery कितनी current दे रही है, I1, और यह battery कितनी current दे रही है, I2, क्योंकि galvanometer zero deflection का show करता है, तो हम I2 को बाद में zero होंगे, तो यहां से आ रही है I1, और यहां से आ रही है I2, दोनों मिल जाएंगी, तो यह हो जाएंगी I1 प्लस I2, और फिर I2 अपने रास्ते चली जाएगी, और I1 भी अपने रास्ते चली जाएगी, तो यह loop बन गए, A, B, C, यह D, E, और यह F, तो किर्चाफ रूल हमे दोनों loops में लगाएंगे जा रहे हैं, तो देखिए कैसे किर्चाफ रूल को लगाएंगे, सबसे पहले हम A, B, C, D, A में किर्चाफ रूल लगाएंगे, सिग्मा I1 एक्वाल टू, सिंपल कंसेप्ट, सिग्मा I1, तो यह में तो दिख रहा है 12, करेंट दिख रही है, 1000 I1 प इसके आद हमें एक और लूप की जरुवत पड़ेगी, तो दूसरा लूप हम ले देते हैं, EF, ध्यान दीजे, EF, C, D, A, तो EMF तो आपका दिख रहा है, दो बोल्ड, करेंट दिख रही है, I1 प्लस I2 इंटू R, क्योंकि हम मानते हैं कि यह आइडियल गैल्वनोमीटर है, आइडियल गैल्वनोमीटर का रहिशन्स क्या होता है, आइडियल गैल्वनोमीटर का रहिशन्स क्या होता है, जीरो माना अब सवाल में condition दी गई है कि galvanometer किसी भी तरह के deflection को शो नहीं करता है तो भाई इसका मतलब क्या है इसका मतलब बहुत clear है कि i2 की जो value है वो 0 है तो आप सोचे होंगे पहले क्यों नहीं 0 ली यह भी अच्छा सवाल है ऐसा कभी मत करा करिये कि i2 की value 0 है यह दोनों equation पहले और दूसरे में हम i2 की value रख देंगे 0 तो पहले equation में जब i2 की value 0 रखेंगे तो हमें मिलेगा बारा इक्वेल टू अजार i1 प्लस आर आर आई वर प्लस आर आई वर यह पहला equation ऐसे बदल गया 1 डेश कर लेते हैं अब दूसरे equation में हम r2 की value को 0 रखेंगे तो यह हो गया 2 equal to i1 r r i1 तो r i1 की value अब इसको दूसर डेश कह देते हैं अब देखिए r i1 की value कितनी आगई दो आगई तो अब इस value को हम first equation में rewrite करिए 1000 i1 और यह है हमारा r i1 तो इसकी value को हमें 2 लिखना है 12 equal to 1000 i1 plus 2 10 equal to 1000 i1 तो आप देखो तो i1 की value हो गई 10 upon 1000 तो i1 की value हो गई 1 upon 100 MPR एक तो हमने इसे calculate कर लिया अब second dash equation को दुबारा देखिए हमें दिया हुए 2 equal to r i1 और i1 हम निकाल चुके हैं i1 हम कितना निकाल चुके 1 by 100 तो यह multiply हो जाएगा तो r की value कितनी आ जाएगी 200 तो इसका जो आर का value का answer है वो कितना होना चाहिए 200 होना चाहिए 200 बहुत important है important expected note कर लिजे समझ में आ गया आपको किर्चाफ रूल लगा दिया और simple application of picture of rule है बस यहां इन calculations का आपको थोड़ा ध्यार रखना है अब यह रहा हमारा अगला सवार यह भी बड़ा important सवाल है इस सब्सक्राइब सवाल पूछे जा सकते हैं note करें in the circuit shown in the figure the current i is current i को आपको calculate करना है और voltage दिये गए है देखे एक का potential दिया हुआ है 24 volt सी का potential दिया हुआ है 10 volt घ्राण दीजे और डी का potential दिया हुआ है 9 volt पर पी का potential नहीं मालूँ तो सबसे पहले हम क्या करेंगे पी के potential को हम लिख देंगे माल लेंगे x volt पी के potential को हम माल लेंगे x volt अब देखिए यहां से यह i ampere current है यह जा रही है और अगर हमने पी का potential निकाल लिया x निकाल लिया तो हम current i को भी calculate कर सकते हैं तो पहला equation standard equation बन गया i equal to i1 plus i2 तो अगली स्राइड में भी इनको भी marking कर देते हैं i1 and this is i2 और इसको हमने माल लिया था export हाँ तो हम बात कर रहे थे i equal to i1 plus i2 पहले loss है अब current होती है v equal to i r जो omslaw होता है वो होता है v equal to i r तो omslaw से हम कह सकते हैं अगर v equal to i r है तो i क्या होना चाहिए v by r तो i क्या होना चाहिए potential difference divided by right sense तो i flow हो रही है e p में i flow हो रही है e p में तो e p में potential difference कितना होगा va minus vb upon r i1 flow हो रही है p c में तो potential difference होगा x minus 10 और resistance है p c का 2 plus i2 flow हो रही है p d में p d में तो potential difference हो जाएगा x minus d का potential नो देखे vp minus vb तो x minus 9 और resistance की value कितनी होगा तो अब देखे v a कितना है 24 vp कितना है x x minus 10 by 2 plus x minus 9 तो अब हमें इस equation को solve करके x निकाल लेना है बहुत अच्छा सवार है यह बत सोचिए कि यह j level का सवार है कि क्यों नहीं पूछा जा सकता है बिलकुल पूछा जा सकता है और यह हमें मालूप होना चाहिए हमने simple ohms law यूज किया है और kirchoff rule यूज किया है तो आगे ले जाते है equations को 24 minus x by 3 x minus 10 by 2 x minus 10 by 2 plus x minus 9 अब इस पूरे equation को 6 से multiply कर दीए क्यों क्योंकि 3 और 2 का calcium 6 है तो 6 से multiply कर देंगे 6 into x minus 10 by 2 plus 6 into x minus 9 तो यह दो बार कट जाएगा तो यह अंदर multiply होगा 48 minus 2x यह 3 बार कट देगा तो यह अंदर multiply होगा 3x minus 30 6 को अंदर multiply करिए 6x minus 54 अब सारे x के terms को आप एक तरफ ले जाएंगे 48 30 को इदर लाओ plus 30 minus 54 को भी इदर लेके आओ plus 54 x को एक तरफ रखो 3x plus 6x और इधर से आया 2x को कितना हो गया अब यह सब जुड जाएंगे 78 plus 54 तीन अचे 9 और 2 11 11 x जोड दिजे 132 11 x तो अब दिखे 132 equal to 132 equal to 11 x तो 132 equal to 11 x तो x equal to 132 by 11 काट दीजे 11 7 वान वान दो, 22 x की वालू क्या ही 12 तो potential of P कितना हो गया 12 volt पोटेंचियल की कितना हो गया पोटेंचियल की कितना हो गया बारा वोल्थ अब देख है इतना हो गया ऑदाफिक हैlaughter 24 तीन तो आप देखिए यह हमारा जो यह 24 वोल्ट पे था और यह तीन ओम था और यह पी का पोटेंशल कितनें उड्स हमनी काल चुका है और इस तो कितनी करणठ क्या होगी पोटेंशल डिफरेंज टिवाइड़ ररी से स्फेड तो करण होगी 24 वह कितनी होगी करण कीवई कितनी होगी चार एंपियर होगी 3S का राइट आंस है बहुत बढ़िया सवाज है ऐसे सवाल हो कि आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए कैल्कुलेशन में एक भी गल्पी होगी तो आंसर क्या हो जाएगा चला जाएगा तो अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल कितब यह देखे इसको आप नोट करिए दा एक्विविलेंट रैजिसन्स एक्रोस एक्स वाइ एक्स वाइ पर एक्विविलेंट रैसिंस कितना होगा चार आंसर दिये गए तो चलिए अगली स्लाइड में हम इसको सॉल्व करते हैं तो इसके थोड़े डाइगरम बनाते हैं, यह देखिए X है, और यहां जुड़ा हुआ है, 2R, फिर हमें मिल गया Y, अब X और Y नीचे से आईए, देखिए नीचे देखिए, X और Y के बीचे क्या जुड़ा हुआ है, 2R, तो लिख दीजिए 2R, यह X माल लीजिए और यह Y माल लीजिए, फिर X और Y के बीच में जुड़ा हुआ है, नियान दीजिए, X और Y के बीच में जुड़ा हुआ है, यह देखिए जा रहा है, आर और तो हमने इसको लिख दिया आर और आर अब यह देखिए वायर ऊपर से गया है किसे गया है इसके ऊपर से गया है तो एक्स हो गया तो एक्स और वाय के बीच में यह भी जुड़ा हुगा आर और यह आर जिरो ने एक्विवलेंट राइसेंस की प्रैक्टिस करी होगी वो समझ गये होंगे कि हम क्या करना चाहरे है तो अब आगे इस डाइग्राम को अंगली स्लाइड में हम क्या करेंगे शिप्ट करेंगे टू आर और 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 टू आर अगे थोड़ा बढ़ा बना देते हैं तो आर फिर और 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 फिर और और फिर आर और अब तक तो जिरोंने कर रहा हुआ मबास साथ कोशन उनके असान है आर और आः आयर आपके सिरीज में हो गया यह वगए हमारा टू आर यह भी हो गया ठुट आर और यह भी हो गया तू आर और ऑखनि वारा भी हो गया टू आर तो equivalent races between x and y will be 2r divided by 4 the answer is r by 2 the answer is r by 2 तरल सवाल था आप लोगों ने करे होगे ऐसे सवाल तो अब हम revision कर रहे हैं तो revise पर करना ही पड़ेगा तो इसका answer है r by 2 4th answer is the right answer आगे बढ़ते हैं अब अगले सवाल की तरफ यह रहा हमारा अगला सवाल यह किर्चाफ रूल पर बेश सवाल है करना पड़ेगा किर्चाफ रूल अप्लाई करके चलिए आप इसे नोट कर लिए दा पोटेंशल डिफरेंस बिट्वीन दा टर्मिल्स ए और बी तो भाई ए और बी के बीच में आपको पोटेंशल डिफरेंस निकालना है तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि और बी बлек कितनी करेंश रो हो रही ही सबसे पहले तो करेंशल करेंगे सबसे पहले करेंशल करेंशल करेंगे और पिर ट्रिफेर रूल लगाईगे अगली स्रीपे चलते है और यह थोने पॉइंट्स को नेम कर देते ऑए A, B और ये हो गया C और ये हो गया D अब माल लीजे इस से कितनी करण निकली I, 1 और यहां से कितनी करण निकली I, 2 यहां से कितनी आ रही है I, 2 आ रही है यह मिल गई यह उसमें कितनी करण जाएगी I, 1 प्लस I, 2 यहां करण आ रही है I, 1 प्लस I, 2 फिर यह बढ़ जाएगी यहां पर वापस I, 2 अपने राश्ने चली जाएगी और I, 1 इदह चली जाएगी तो यह तो हुआ आपका करण का distribution अब हमारे को किर्चाफ रूल अप्लाई करना है तो सबसे पहले हम लूट फिलग करेंगे A, B, D, A A, B, D, A में हम किर्चाफ रूल लगा रहे हैं सिग्मा E इकवल टू सिग्मा आईयार सिग्मा E इकवल टू सिग्मा आईयार ठीक है और हमें I, 1 और I, 2 को निकालने के लिए हमें एक और लूप लगेगा कितने लूप लगेंगे दो लूप लगेंगे तो सबसे पहले current distribution को आप नोट करें तो उसके बाद ही हम किर्चाफ रूल को क्या कर सकते हैं उसमें एप्लाइब कर सकते हैं तो किर्चाफ रूल लगाने पर यह आ जाएगा तो ABDA में हम किर्चाफ रूल लगाने तो बैटरी तो एक ही है पांच 10 इंटू I1 प्लस I2 प्लस 20 I1 तो यह मिल गया हमें 5 इक्वल टू 30 I1 प्लस 10 I2 यह हमारा हो गया पहला एक्वेशन अब हमें एक और लूप चाहिए तो हम लूप ले लेते हैं BC घ्यान दीजे BC AB इसमें किर्चाफ रूल लगाएंगे तो एक ही बैटरी दिख रही है दो गोल की तो टू इक्वल टू करेंट इंटू राइसिंस 10 I2 और 10 इंटू I1 प्लस I2 तो यह मिल गया टू इक्वल टू 10 I1 10 और 10 20 20 I2 यह दो इक्वेशन आपके बन दे हैं इन दो इक्वेशन की मदद से आपको निकालना है I1 और I2 तो अगली स्लाइट पर निकालते हैं 5 इक्वल टू 30 I1 प्लस 10 I2 30 I1 प्लस 10 I2 एक बार फिर चग कर लेते हैं कहीं कोई गलती नहीं होनी चाहिए और दूसरा एक्वेशन है 2 इक्वेशन है 2 इक्वेशन टू 10 I1 प्लस 20 I2 10 I1 प्लस 20 I2 तो एक काम करते हैं इस पूरे एक्वेशन को हम 3 से मल्टिप्लाइ कर देते हैं यह हो जाएगा छी 30 I1 प्लस 30 से मल्टिप्लाइ करा तो यह हो गया 60 I2 और उसके ठीक नीचे इस एक्वेशन को लिख लेते हैं 30 I1 प्लस 10 I2 को अब माइनस कर देते हैं प्लस माइनस प्लस माइनस माइनस यह कैंसल हो जाएगा यह एक आ गया और यह हो गया 50 I2 तो देखिए I2 की वैल्यू रख दीजे 1 बाइ 50 तो यह आ गया 5 इक्वेशन कर देखिए 30 I1 25 में से एक गया 24 24 अपॉन 5 इक्वेशन कर देखिए और पांस से नहीं यह होगा चार से और तो अब चार से नहीं होगा यह तो इसको थोड़ा हमें कैंसलेशन में थोड़ा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तो दो से करते हैं तो यह 12 हो गया और यह हो गया 15 तो I1 हो गया आपका 12 बाइ 75 यह आपके I1 और I2 की वैल्यू आ गई अब हमें इन दोनों वैलिस को क्या करना है जोड़ देना है तो जब हम दोनों वैलिस को जोड़ देंगे तो हमारा I1 प्लस I2 मिल जाएगा तो हमें निकालना I1 प्लस I2 पोटेंशल डिफरेंस के लिए जरूरी है तो यह हो गया 1 बाइ 50 और यह हो गया 12 बाइ 75 यह हो गया ट्वैल्टिफाइव एल्सियम ले लिज 300 तो अब पोटेंशल डिफरेंस होगा पोटेंशल डिफरेंस वी ए माइनस वी इक्वल टू I1 प्लस I2 इंटो रिशेंस 10 यह हो गया 54 बाइ 300 इंटो 10 54 बाइ 30 छे से कार दीजे 5 और यह 9 बार कर जाएगा तो वी ए माइनस वी बी आ गया 9 अपॉन पाँच 1.8 वोल्ट जिसका जो करेक्ट आंसर है वो 1.8 वोल्ट है देखते हैं कौन सा है स्पीड से करना पड़ेगा यह रहा आपका आंसर पोटेंच वी ए माइनस वी बी आइवन प्लस आइटू इंटो 10 बस आइवन आइटू निकालना था किर्चौफ रूर्स से करिए और कई जगा इसके बहुत शॉर्ट कट मेथड्स दिये गए उनको फॉलो मत करिए और प्रेक्टिस करिए 1.8 वोल्ट आगे बढ़ते हैं अ तो शेल्स अफ एम एफ 3 वोल्ट और 5 वोल्ट और इंटर्नल रिजिस आरवन और रटो रिस्पेक्टिवली आर इंटर्नल रिजिस आर इफ दा पोटेंचिल डिफरेंस अक्रॉस पर सेल इस जीरो देन आर इस इस ही सवाल है कर सकते हैं तो देखिए एक 3 वोल्ट है और एक पाँच वोल्ट है तो इसका इंटर्नल रहिजिस आर वन और यह हो गया हमारा तीन वोल्ट और दूसरे सेल का इंटर्नल रहिजिस आर टू और एमेफ 5 वोल्ट और यह जुड़े होए एक एक gloss से जिसकी value है r तो step number one में आप निकाल लिए current आप हो क्या निकालनी है? current निकालनी है तो total यह में तीन और पांच जुड़ गए 8, total raises r1 प्लस r2 प्लस r तो current आगई 8 upon r1 प्लस r2 प्लस r step number two पहले cell के लिए for first cell हमें यूज करना है e equal to v plus r किस के लिए यूज करना है? पहले cell के लिए हमें यह formula यूज करना है और हमें कहा गया है कि पहले cell पर potential difference कितना है? 0 तो यह हो गया e equal to r पहले cell का यह में तीन current 8 upon r1 प्लस r2 प्लस r into internal resistance r1 तो यह आपका यहाँ पर solve हुआ यही पर solve करेंगे 3 equal to 8 r1 upon r1 plus r2 plus r cross multiply कर दीजे 3 r1 plus 3 r2 plus 3 r equal to 8 r1 r1 r2 को right hand side transfer करिए 8 r1 minus 3 r1 minus 3 r2 तो तो 3 r हो गया 5 r1 minus 3 r2 तो r की value हो गई 5 r1 minus 3 r2 divided by 3 तो यहाँ गया आपका answer दो step में हमा answer को क्या कर सकते हैं असानी से calculate कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के 5 r1 minus 3 r2 upon 3 तो first is the right answer तो एक में इसे solve किया जा सकता है अगर आपके concept clear है step number 1 में current निकाल लीजे step number 2 में पहले cell के ले formula यूज कर लीजे और यह दिया गया है कि पहले cell पर potential difference क्या जीए वह तो e equal to IR हुआ पहले cell का internal resistance कितना r1 और current हम निकाल चुके 8 upon r1 plus r2 plus r तो practice की जरुवत है तभी एक में हम कर पाएंगे यह रहा हमारा अगला सवार ग्राप पर बेज दे इसको note करिए ओके for a cell the graph between potential difference across the terminals of the cell and the current I drawn from the cell as shown the EMF or an internal resistance of cell is तो देखिए यहाँ पर EMF भी पूछा है लेकिन EMF का answer नहीं दिया कोई बात नहीं अब सबसे पहले cell की theory से थोड़ा इस graph को रीड कर लेते हैं आप देखिए जब current zero होती है तब terminal voltage कितना होता है दो तो current zero होने का मतलब है कि cell open circuit में है तो जब cell open circuit में होता है तब current क्या होती है zero तब terminal voltage कितना बता रहा है दो तो यहां से हम read कर सकते हैं कि cell का EMF कितने वोल्ट है दो वोल्ट है क्योंकि EMF को एक और तरीके से define किया जाता है maximum potential difference तो maximum potential difference कितना दिख रहा है हमें दो दिख रहा है तो वो EMF हो गया अब दूसरे point पर आते हैं यहां पर आप देखिए current कितनी है इस point पर देखिए current कितनी है 3A पर terminal voltage क्या है 0 तो हम cell formula यूज़ करेंगे E equal to V plus IR इसी slide में इसको solve कर लेंगे EMF निकाल चुके हैं दो जब current 3A होती है तब terminal potential difference 0 होता है 3R तो 2 equal to 3R simple सवाल है तो R equal to 2 by 3 ohm तो EMF का answer है 2 volt चॉज़ में दिया गया और internal resistance है 2 by 3 ohm सीधर सीधर सवाल असान सवाल तो यह समझ में आगे होगा आपको आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ जल्दी से यह रहा हमारा अगला सवाल इसको नोट किया जाए दा मैंजनीटुड़ और डारेक्शिर अब दा करेंट इन दा फॉलिंग सर्केट यह नीट 2020 ने पूछा गया था बड़ा सवाल है सबसे पहले सेल्स को देखते हैं सबसे पहले सेल्स को देखते हैं अब आप देखिए यह निगेटिव टर्मेल है और यह इसका कौन सा टर् पॉज़ा रहा है यह सेल उल्टे जुड़े हुए अगर हम बात करें कि 10 V माल लीजे सर्केट में सिर्व 10 V का सैल हो तो कैसे करंट देगा करंट उसके प्लस से स्टार्ट होगा ऐसे ओप clockwise और माल लिजिए अगर circuit में सिर्फ पांच वोल्ट का सैज हो तो वो अपने प्लस चर्मेल से current को छोड़ेगा ऐसे तो इसका मतलब है कि जो 10 वोल्ट है 10 वोल्ट का जो EMF है वो किस दारेक्शन में एक्ट कर रहा है अटी clockwise और पांच वोल्ट का EMF किस दारेक्शन में एक्ट कर रहा है अटी clockwise अटी clockwise दोनों एक दोसे का विरोध कर रहे है अपोस कर रहे तो नेट EMF क्योंकि 10 पांच से बड़ा है तो नेट EMF होगा 10 माइनस 5 5 वोल्ट और नेट EMF किस दारेक्शन में लगेगा clockwise गड़ी की दिशा में लगेगा इसलिए हम कह सकते हैं कि भाई इस circuit में current clockwise flow होगी माल लो current कितनी है आई तो यह तो मालूम चल गया कि current A से भी जाएगी ना कि B से A यह answer गलत हो गया यह answer भी गलत हो गया अब बचे दो answer पहला answer 0.5 A from A to B दूसरा answer 5 by 9 A from A to B तो भाई अब current निकालनी है तो current निकालने के लिए हम बिल्कुश simple formula यूज़ कर सकते हैं ओम फ्लाफ net EMF हमें मालूम है net EMF हमें मालूम है कितना है net EMF हमें मालूम है कि कितना है पाच वोल्ट माल लो current कितनी है total license गिनो ये दो वोल्ट है ये सारी ये दो ओम है ये एक ओम है दो और एक तीम और ये साथ हैं ये तीनों सिरीज में हैं क्योंकि इन में सेम current flow हो रही है तो ये हो गया दो प्लस एक प्लस साथ तो current हो जाएगी हमारी फाइब बाय दो ये तीन और साथ दस फाइब बाय टेन current के value हो गई वन बाय टू एम्पेर मतलब जीरो पॉइंट फाइब एम्पेर तो ये आपका answer आ गया कितना easy सवाल है paper बहुत simple आता है पर वहाँ बनता नहीं है तो ये बनना चाहिए हमेशे आप देखा करिये कि cell किस direction मेट कर रहे है ये विरोध कर रहे है एक दूसरे का oppose कर रहे है अगर ये एक दूसरे का favor करते है तो हम इनका here मेट चोड़ सकते थे ये रहा हमारा अगला सवाल इसको आपनोट करें दर संस अव प्लतिनुमवाग गडिवे एजिनों प्लतिन तो हमें प्लतिनिंद ये इसी स्वाल है हम चे रहा आसर दियाँट पहला आंसर है 3 into 10 to the power minus 3 per degree celsius, दूसरा है 3 into 10 to the power minus 2 per degree celsius, और तीसरा है 3 into 10 to the power minus 1 per degree celsius, और चौता है 3 into 10 to the power minus 4 per degree celsius, तो तीन तो आए गई, तो अब हम इस equation का use कर सकते हैं, rt equal to r naught 1 plus alpha t, rt का मतलब है t degree celsius पर राइसेंस की value, तो 0 degree पर राइसेंस की value तो दी गई है हमें 2 ohm, और 80 degree celsius पर दी गई है 6.8 ohm, और temperature obviously कितना हो गया, 80 degree celsius, यहां value रग भी जाए, 6.8 equal to 2, 1 plus 80 alpha, दो इसको काट देगा 3.4, 3.4 equal to 1 plus 80 alpha, 1 को इधर ले जाएगे, 3.4 minus 1 equal to 80 alpha, तो 2.4 equal to 80 alpha, तो alpha आ गया, 2.4 divided by 80, तो हम इसको लिख सकते हैं, 24 divided by 8, 0, 0. अब हम 8 से cancel कर देते हैं, किस से cancel करते हैं, 8 से, तो यह हो गया 100 बार cancel, और यह हो गया 3 बार, तो alpha आया, 3 by 100, 100 को आप लिख सकते हैं, 10 to the power 2, तो alpha की value हो गई, 3 into 10 to the power minus 2, पर degree Celsius. तो कौंसा answer है, देखते हैं, 3 into 10 to the power minus 2, तो second answer is the right answer. अब आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की तब, calculation के practice करिए, यह सवाल असान था, कोई दिक्कत नहीं गई हमें, अब यह रहा हमारा, अगला सवाल, इसको आप note करें. 10 races, each of races are, are connected in series to a battery of EMF-E, and negligible internal races. अब आगे बोलते हैं, then those are connected in parallel to the same battery. The current is increased n times. तो current n गुना बढ़ जाती है, the value of n is, पहला answer 100, दूसा answer 1, तीसा answer 1000, चौथा answer 10. तो देखियो, पहले races किस में connected है? series में. 10 races किस में connected है? series में. 2 हराम से, एक मैटों बना सकते हैं, 3, 4, पाँच, छे, आट, नौ, और यह बन गए, इस अब आपके दस, और यह बैटरी हो गई, आपकी कितनी? यह बोल्ट की, जिसका internal races नहीं है. तो current अभी क्या होगी? माल्लो current होगी, I1. तो current होगी, I1 equal to, E upon, R equivalent. अब R equivalent क्या है? R equivalent है 10R. यह आपका होगया, पहला question, पहला part. अब इनी 10 races को, इनी 10 races को parallel में जोड़ा जाता है, इनी 10 races को parallel में जोड़ा जाता है, 1, 2, अराम से करिए, 3, हमें तो पढ़ाना है, तो हमें पूरा बताना पढ़ेगा, चार, पांच, छे, और यह रहा, हो गया पूरा साथ, आठ, नो, कभी न कभी बनी जाएगा, और यह 10, और बैटरी का voltage कितना है? वही E volt. अब मान लेते हैं, कि करन्ट है I2, कितनी करन्ट फ्लो हो रही है I2, तो I2 होगी, E upon, R equivalent, क्योंकि सभी R के बराबर है, तो R equivalent होगा, R by 10, तो I2 की value होगी, 10E upon R, 10E upon R, I2 की value होगी, 10E upon, 10E upon R, अब I1 की value देख लेते हैं, E upon 10R, अब यहां में क्या गिवन हैं, देखे, I2 is equal to N I1, बस सभाग होगा स्वाल, तो यह होगा 10E, upon R, और N, यह होगा, E upon, 10R, E से E, cancel R से R, cancel, तो N की value कितनी आएगी, so, the N will be equal to, the N will be equal to 100, तो N की value कितनी आजाईगी, 100 आजाईगी, तो पस option is the right option, जो को basic सवाल है, असाई से कर सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल पर, इसको आप note कर ले, ओके, आपने से note कर लिया होगा, to rice sir of rice sense, 100 ohm एक फाउम है, and 200 ohm are connected in parallel, connected in parallel, in an electrical circuit, the ratio of thermal energy developed in 100 ohm, to that in 200 ohm, in a given time is, परिया है, परिया आंसर है टू इस्टो वन, दूसरा आंसर है बन इस्टो फोर, तीसरा आंसर है फोर इस्टो वन, चौता आंसर है, बन इस्टो टू, तो situation का, अब जैसे, एक यह आपका 100 ohm है, और दूसरा 200 ohm है, दे आर कनेक्टे इन पैरलल, तो पैरलल में हम जानते हैं, कि दोनों पर potential difference क्या होगा, सेम होगा, सेम होने का मतलब constant, अब थर्मल एनरजी का हमें फॉर्मला यूज़ करना चाहिए, वी स्क्वार बाई आर इंटू टी, और टी भी क्या है, दिया होगा है गेवन टाइं, की क्या है, दिया होगा है गेवन टाइं में, क्या होगा, तो h is inversely proportional to r, हम क्या सकते हैं, अगर इसमें h1 heat डवलब होती है, और इसमें h2 heat डवलब होती है, तो हम लिख सकते हैं, h1 upon h2, इक्वल टू आर टू बाई आर वन है आर वन है आपका हंड़िट और यह है टू हंड़िट बहुत सिंपल सवाल है आंसर आ गया टू इस्टू आ तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा टू इस्टू अब हमेशा याद रखिए ऐसा भी हो सकता है कि कोई एक अडिशनल नॉलेग् दो रिखिंस है आर वन और न और टू द्या कनेक्टेड इन सब्सक्रीत और इसमें हीट प Waiting 당시र्डी rust शुथ होति है और माल 291-दी अर उतनेधिर्शन ट्यमें इसने प्ट क्यों कि यह सीरीज में तो सीरीज में किया होगी सेली धेन क्या होगी सेलीजर्वी का मतलब कॉंसेंट तो हम यह फॉर्मला यूज़ करेंगे आई स्क्वार्टी तो एच इस प्रपोर्शनल टू आर हमेशा धोला आप ध्यान दखें एच वन अपॉन एच टू कि कब कौन सा फॉर्मला हमें यूज़ करना है अगर इसमें हीट एच वन प्रोडूस होती हो और इसमें ही सवाल होते हैं तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए तो वह सिंपल था आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ अब यह सवाल इंपॉर्टेंट है इसको आप नोट करें डिफ वेलोसिटी पर बेस्ट कोईशन है करन्ट डेंसिटी पर ओके अब इसे आपने नोट कर लिया होगा यह इंपॉर्टेंट सवाल है अब कॉपर वायर ओफ लेंथ 10 मीटर एंड रेडियस 10 दूद पाउर माइनस 2 अपॉन पाई तो यहां आपको एक करेक्शन करना है तो वह मैं थोड़ा कलर में कर देता हूँ यह रूट पाई होना चीए क्या होना चीए रूट पाई मीटर है इस इलेक्रिकल राइस अफ टैनों दा करन डेंसिटी इन दा वायर पॉर एलेक्रिक फिल्ट स्टैंथ आफ टैन वोल्ड पर मीटर तो नीट का सवाल है दोजार बाईस में आया हुआ है तो सबसे पहले हमें समय ना पढ़ेगा कि मैं करन डेंसिटी क्या होती है तो करन डेंसिटी को हम निकाल सकते हैं अब हम निकाल सकते हैं कंडक्टंस तkten देंस पस्टैंटू अलेक्ट्रिक फिल्ड और इसको लिखेंगे ईसको लिखेंगे सिंगमगे अब कंडक्टंस को हम लिख सकते हैं वन अपोन राइस थीवागा 1 upon rho तो j equal to हो जाएगा e upon rho अब हम races जानते हैं क्या होता है rho l by a यहां से हम लिख सकते हैं r into a upon l equal to किसकी value rho की value अब यह value यहां रख देंगे तो यह हो जाएगा हमारा e upon r a upon l तो current density हो गई e into l upon r into a अब area of cross section को हम लिख सकते हैं pi r square तो यह आपकर current density का formula बन गया तो j equal to e l upon r into pi r square अब electric field दी गई है 10 length दी गई है 10 resistance दिया गया है 10 और radius दी गई है 10 to the power minus 2 upon root pi यह correction मैंने आपको बताया था तो दस से 10 तो यहां cancel हो गया तो यह बचा 10 और यहां बचा pi 10 to the power minus 4 रूट pi का जब square करेंगे तो pi आ जाएगा pi से pi तो j equal to 10 upon 10 to the power minus 4 तो यह हो गया 10 to the power 5 ampere per meter square यह question का correct answer होना चाहिए तो the third option is the right option यह important concept है इसका खोड़ा धियार रखिए और अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ यह रहा हमारा अगला सवाल इसको नोट करा जाए the reading of an ideal volt meter in the circuit shown is 0.4 volt 0.6 volt 0.5 volt तो यह circuit दिया गया है और यहां दिया गया है हमें ideal volt meter हमें इसकी reading निकालनी है तो थोड़ा हमें circuit को क्या करना पड़ेगा naming करनी पड़ेगी माल लीजे है यह point है ए और यह point है बी तो अब हमें निकालना है ए और बी के बीच में potential difference तो हमारा question बदल गया अब हमें निकालना है वी ए माइनस वी बी क्योंकि वोल्ट मेंटर potential difference पड़ता है अब सबसे पहले दूसरी बात यह ideal volt meter है और ideal volt meter का जो resistance होता है वो क्या होता है इंफिनिटी होता है तो infinity resistance होने के कारण ideal volt meter में कोई भी current flow नहीं होगी यह हमें हमेशा ध्यान दसना है तो अब देखिए 20 ohm और 30 ohm यह जुड़ा हुआ है आपका 20 ohm और यह जुड़ा हुआ है आपका 30 ohm और इसके साथ यह जुड़ा हुआ हुआ है 30 ohm और फिर जुड़ा हुआ है तो वोल्ट मीटर से कोई भी current flow नहीं होगी मैं यह कहना चाहरा था आप से और यह दो वोल्ट की बैटरी है अब 20 और 30 series में है तो यह हो जाएगा जुड़कर 50 ohm इसी तरह 30 और 20 भी series में है तो यह जुड़कर हो जाएगा पचास हों और EMF supply है voltage supply है दो वोल्ट की अब नेट राइसेंस निकाल लिया तो नेट राइसेंस हमारा आएगा पचास और पचास parallel में है तो नेट राइसेंस होगा 25 पचास upon दो और यह voltage है दो वोल्ट तो हमने circuit में अब current निकाल लिया तो circuit में कितनी current flow होगी current equal to EMF upon total राइसेंस EMF upon total राइसेंस तो current आ गई हमारी 2 by 25 कितनी आ गई current 2 by 25 तो देखिए यह current कितनी है 2 by 25 अब यहां पर current दो हिस्तों बटेगी उसका एक पार्ट ऊपर जाएगा और एक पार्ट नीचे आएगा पर ऊपर टोटल राइसेंस हम देखिएंगे step number 1 में total resistance निकालो step number 2 में current निकालो step number 3 में ऊपर की branch में कितनी current flow हो रही है और नीचे की branch में कितनी current flow हो रही है इसको निकालो इसके बाद अब इस circuit को redraw करते हैं और इसको absolve करेंगे बीस और तीस और यहां था तीस ओम और यह बी था और यह हो गया बीस ओम और current हमें मालूँ है उपर वाली branch में कितनी है 1 by 25 नीचे वाली branch में 1 by 25 अब करना क्या है आपको इस point को नाम देना है x क्या नाम देना है x तो vx-va नेकालेंगे आथा नेकालंगे x और एक्स के करेंट कितनी ह। तो 1 by 25 इंटो वी तो zal चार अपउपांच इसी दरह दीच माइनस दीच माइनस दीच माइनस मुद्ध निकाल नालाए VX minus VA कितना हो गया 4 by 5 और VX minus VB हो गया 6 by 5 माइनस कर दीजिए प्लस माइनस प्लस माइनस तो VX कर जाएगा तो यह हो जाएगा minus VA plus VB equal to 4 by 5 minus 6 by 5 minus 2 by 5 तो minus VA plus VB कितना हुआ minus 2 by 5 minus 1 से multiply कर दीजिए VA minus VB होगा 2 by 5 that is 0.4 volt इसका answer है 0.4 volt 0.4 volt first answer is the right answer आगे बढ़ते हैं अब यह रहा हमारा अगला सवाल a set of N equal resistance इसको नोट करें yes, a set of N equal resistance of value R each are connected in series to a battery of EMF E and internal resistance R यह भी दिया हुआ है the current drawn is I now the N resistance R connected in parallel to the same battery then the current drawn from the battery becomes 10 I then value of N is the value of N is तो पहले series में जुड़ेंगे थीक है तो जब series में जुड़ेंगे तो net resistance कितना हो जाएगा N R और यह रही battery जिसका internal resistance है R अब माल लीज़े यहाँ current कितनी है I लिया हुआ है EMF upon total resistance N R plus R यह हमारा पहला equation हो गया अब question के second part में कहा गया है कि इन सभी resistance को parallel में जोड़ देते हैं तो parallel में भाई total resistance कितना होगा अगर R है R by N E और internal resistance R अब current बोलते हैं कितनी है 10 I तो 10 I equal to EMF upon total resistance R plus R plus R by N R plus R by N क्योंकि parallel में कितनी जुड़े होगे R N जुड़े होगे तो net resistance कितनी हो जाएगा R by N अब यह आपका दूसरा equation आ गया अब करना क्या है पहले equation से I की value को दूसरे equation में रखना है रखते हैं E upon N R plus R E upon R plus R by N E से E कट गया तो यहां बचेगा 10 और right में 10 upon N R plus R N R plus R equal to right में बचेगा 1 upon R plus R by N अब एक काम करते हैं R को common निकाल लेते हैं N plus 1 तो यह हो जाएगा 1 plus 1 by N R से R कट जाएगा तो अब बचा 10 upon N plus 1 equal to 1 upon 1 by N अब cross multiplication कर दिया तो आना तो चाहिए answer 10 into 1 plus 1 by N equal to N plus 1 यहां LCM लिया N N plus 1 equal to N plus 1 यह कट गिया तो 10 by N equal to 1 तो N equal to 10 तो इसका correct answer है N equal to 10 N equal to 10 N equal to बहुत अच्छा सवाल है N equal to 10 तो यह समझ में आ गया तो अब आगे अगले कोशन के लिए तो अब बढ़ते हैं तो यह रहा हमारा अगले कोशन आप इसे नोट कर लिए सिंपल कोशन है ओके नोट कर लिए आपने अब दिखिए कोशन कहता है N equal registers अब equal register हम माल लेते हैं सबकी value कितनी है R R first connected in series then connected in parallel what is the ratio of maximum to minimum registers सबसे पहली बात तो आप यह समझ लीजे series में जब हम resistance को जोड़ते हैं तब total resistance होता है R1 plus R2 plus R3 and so on तो series में resistance maximum होता है और parallel में resistance क्या होता है minimum होता है concept number one क्या होगा maximum का मतलब क्या होगा maximum का मतलब होगा series minimum का मतलब होगा parallel यह पहली concept होगी बहुत simple question है तो यह बात clear होगी अब हमसे पूछा गया है अब हमने मान लिया let each resistance is let each resistance is R अब सिरीज में जब हम राइसेंस को जोड़ेंगे तो हमें राइसेंस मैक्सिमम मिलेगा और कैसे मिलेगा आर वन प्लस आर टू एंड सो और तो यहां पर हमने जोड़े हो हैं कितने राइसेंस N राइसेंस तो हम यहां लिख देंगे N टर्म्स तो मैक्सिमम राइसेंस की जो वैल्यू आएगी आवियसली वो कितनी आएगी N आर कितनी आएगी N आर आएगी अब बात करते हैं मिनिमम मिलेगा हमें परलल में मिलेगा तो आर मिनिमम होगा परॉबलम वाली बात नहीं है तो हमें ratio निकालना है r maximum upon किसका r minimum तो r maximum है आपका nr और r minimum है r by n, r से r कड़ जाएगा तो यह कितना आजाएगा आपका ratio n square आजाएगा तो इसका correct option क्या होगा n square अगर हम बहुत बारिकी से previous year question papers को देखें तो हमें पता चलता है कई questions अगर हम 50 questions की बात करते हैं 50 questions की बात करते हैं तो हम देखते हैं उसमें से 36-37 questions बिलकुल ऐसे होते हैं जिसे आप असानी से कर सकते हो लेकिन दुख की बात यह है कि वहाँ हम लोग negative कर देते हैं तो निगेटिव से वे बशना है, निगेटिव से बशने के लिए जरूरी है कि हम अपना रिविजन क्या करें, मजबूत करें एक बार, दो बार, तीम बार, जितनी बार हम रिवाइस करेंगे, हम सक्सेस के उतना ही पास पहुंच जाएंगे, तो उमीद है, ये समझ में आ गय जारी रहेंगी उमीद है कि ये रीकप से आपको मदद मिली होगी हम यही काम ना करते हैं कि आप बहुत अधिक मेहनत करें बहुत अच्छे से रेवाइस करें और डेफिनेटली आप अगले साल पास हो जाए यही हमारी इच्छा है और मुझे लगता है यही आपकी भी करें दूसरी चीज कभी फास्वर्वर्वड करके किसी लेक्षर को नहीं देखें रिविजर ने कभी यह मत सोचें कि मुझे आ गया जाता है कि हमें आ गया है मुझे आ गया है तो उस दिन क्या होता है उस दिन हम असाभलता की तरफ बढ़ना शुरू हो जाते हैं तो फिर म